नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज 23 नवंबर 2023 है और आज मैं बात करूंगा Mamaearth ब्रांड की कंपनी Honasa कंज्यूमर्स के बारे में। दोस्तों, आज इसका Q2 का रिजल्ट्स आया हुआ है फाइनेंशियल ईयर एंडिंग 24 वाले का, और वो बहुत ही शानदार रिजल्ट्स इस समय निकल कर के सामने आया है, जिसके चलते आज इसके शेयर्स में बूम आ गया। एक तरह से जो ज्वालामुखी होती है फट जाती है, एकदम से आग तेज़ निकलती है, उसी तरह से आज Honasa के शेयर्स में ज़बरदस्त उछाल आई, 20% की upper circuit लग गई। दोस्तों, एक दिन में 20% की upper circuit लगना share बाज़ार के लिए बहुत बड़ी खबर होती है। तो दोस्तों, जैसा कि Mamaearth का ब्रांड पर्सनल ब्यूटी के लिए काफ़ी मशहूर है और काफ़ी फास्ट ग्रोइंग ये ब्रांड चल रहा है, तो ऐसे में अब इस कंपनी ने अभी हम देखेंगे कि बहुत ही धांसू रिजल्ट्स प्रस्तुत किया है, जिसके चलते अब इसके शेयर्स में कितनी तेज़ी आएगी ये थोड़ा देखने लायक रहेगा। तो दोस्तों, बने रहिए video में, देखिए इसकी जो पॉजिटिव खबरें हैं और साथ ही इसके शेयर्स में क्या आगे हो सकता है, बाई या सेल के क्या टारगेट सपोर्ट हो सकते हैं, उसके बारे में जानेंगे। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि Mamaearth का आईपीओ का डिटेल क्या रहा था, यानी कि Honasa कंज्यूमर्स का आईपीओ जब आया था उसमें कौन-कौन से मुख्य चीज़ें थीं। तो दोस्तों, आईपीओ की जो ओपनिंग और क्लोजिंग हुई थी वो 31 अक्टूबर 2023 से 2 नवंबर 2023 तक हुई थी। लिस्टिंग डेट 7 नवंबर 2023 को हुई थी। फेस वैल्यू दस रुपये प्रति share और प्राइस बैंड था तीन सौ आठ रुपये से तीन सौ चौबीस रुपये प्रति share पर, और लाट साइज़ छियालीस शेयर्स का। टोटल इशू साइज़ था पाँच करोड़ पच्चीस लाख सोलह हज़ार सात सौ बयालीस शेयर्स का, लगभग सत्रह सौ एक करोड़ का ये पूरा इशू था और काफ़ी शानदार इशू कंप्लीट हुआ था। और उस के बाद जो उसकी लिस्टिंग का प्राइस हुआ था वो इसके हाईएस्ट जो प्राइस बैंड था 324, उससे मात्र एक दो परसेंट ऊपर ही हुआ था और प्राइसेस में कोई ख़ास उछाल नहीं हुआ था।
तो प्राइस के जो और चेंजेस इस समय हुए हैं वो थोड़ा बाद में बात करेंगे। सबसे पहले जो इसका शानदार क्यू टू रिजल्ट्स आया है उसके बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले इसके हाईलाइट्स क्यू टू। दोस्तों, जैसा कि अभी क्यू टू का रिजल्ट्स जो आया हुआ है फाइनेंशियल ईयर चौबीस वाले, उसमें Honasa कंज्यूमर्स ने चार सौ छियानवे की रेवेन्यू ऑपरेशंस के द्वारा अर्जित की है, जो कि शानदार 21 percent year on year basis पर है। और इसी तरह से जो नेट प्रॉफिट निकल करके आया है वो उनतीस करोड़ का है, जो कि पिछले साल के हिसाब से चौरानवे परसेंट अधिक है। इस तरह से ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग डबल के आसपास प्रॉफिट आपको दिखाई देगा। इसी तरह से यदि हाफ ईयरली रिजल्ट्स की बात करें इसी फाइनेंशियल ईयर एंडिंग चौबीस के रिजल्ट्स के बारे में, तो अभी हाफ ईयरली में नौ सौ इकसठ करोड़ की रेवेन्यू ऑपरेशंस के द्वारा निकल करके आई है और ये तैंतीस percent year on year basis पर शानदार बढ़ोतरी के साथ। इसी तरह से नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो चौवन करोड़ का हाफ ईयरली में इनका रिजल्ट्स निकल करके आ रहा है, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर एक हज़ार तीन सौ सत्तर परसेंट की शानदार ग्रोथ है। इसी तरह से वॉल्यूम का सेल्स ग्रोथ चेक करेंगे तो लगभग सत्ताईस परसेंट का क्यू टू के फाइनेंशियल ईयर चौबीस वाले में दिख रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। और इसी तरह से हाफ ईयरली की बात करेंगे तो पैंतीस परसेंट की शानदार जंप है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। और दोस्तों, आपको मालूम होना चाहिए कि Honasa कंज्यूमर्स ने अपने ऑफलाइन डिस्ट्रीब्यूशन को बहुत ज़बरदस्त बढ़ाया हुआ है। इस समय इनके आउटलेट्स एक लाख पैंसठ हज़ार नौ सौ सैंतीस पर हो चुके हैं, जो कि सैंतालीस परसेंट की ईयर ऑन ईयर बेसिस पर शानदार बढ़ोतरी दर्ज की गई है। इसी तरह से Mamaearth इस समय टॉप फिफ्टीन बीपीसी ब्रांड्स भारत में अर्जित कर चुका है। साथ ही कई इनके प्रोडक्ट्स और भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं। डॉक्टर सेस इस समय चौथा ब्रांड Honasa कंज्यूमर्स का बन चुका है, जिसने 150 करोड़ ए आर क्लब में अपनी शानदार एंट्री दर्ज की है। अब दोस्तों, थोड़ा निगाह डाल लेते हैं कि इस शानदार रिजल्ट्स पर कंपनी के सीईओ ने क्या कहा है। तो दोस्तों, वरुण अलग जो कि चेयरमैन भी हैं और सीईओ हैं Honasa कंज्यूमर्स लिमिटेड, उन्होंने कहा कि मुझे इस चीज़ का प्राउड है कि क्यू टू और एच वन जो अभी रिजल्ट्स घोषित हुए हैं उसमें ब्यूटी मार्केट में शानदार उनको सफलता मिली है। साथ ही जो consumer से उन्हें प्यार मिला है उनके ब्रांड्स के लिए, उससे वो काफ़ी उत्साहित हैं। साथ ही Honasa कंज्यूमर्स ने अपने ब्रांड्स को और आगे बढ़ाने के लिए सोसाइटीज़ और इन्वायरमेंट के हिसाब से इन्होंने अपना प्रोडक्ट्स बढ़ाए हुए हैं। इनके मेन ब्यूटी और पर्सनल केयर के प्रोडक्ट मुख्य रूप से आगे बढ़ रहे हैं। उनमें Mamaearth काफ़ी तेज़ी से बढ़ा हुआ है। Mamaearth ने इस समय अपनी जो ट्रीज़ की प्लांटेशन है वो पाँच लाख दस हज़ार आठ सौ सत्तर ट्रीज़ पर पहुँचा दी है। साथ ही जो रिसाइकिल किया हुआ है इन्होंने प्लास्टिक को, वो सात हज़ार पाँच सौ इक्यानवे मीट्रिक टन फाइनेंशियल ईयर इक्कीस से लेकर के और अभी तक इस समय ये प्लास्टिक पॉजिटिव इनिशिएटिव काफ़ी अच्छा ले रहे हैं। हम दोस्तों बात कर लेते हैं कि शेयर्स में कि इसकी क्या इस समय आज की स्थिति रही। दोस्तों आज जैसा कि तेईस नवंबर 2023 है और आज इसमें शानदार 20 परसेंट का जंप दिखाई दिया। upper circuit पर इसका share लॉक हो चुका है और आज इसकी क्लोजिंग बनी है चार सौ तेईस रुपये पचहत्तर पैसे पर एन एस सी पर। और यही इसका आज का जो क्लोजिंग बना है ये 52 वीक्स हाई भी है, यानी कि चार सौ तेईस रुपये पचहत्तर पैसे पर इसकी 52 वीक्स हाई है। और 52 वीक्स लो की बात करें तो 10 नवंबर 2023 को दो सौ छप्पन रुपये तीस पैसे तक चला गया था। तो अभी हाल ही में नवंबर की इसकी जो लिस्टिंग है उसके हिसाब से जो आज इसमें बढ़ोतरी हुई है वो काफ़ी ज़बरदस्त है, क्योंकि रिजल्ट्स का जो नेट प्रॉफिट है वो काफ़ी ज़बरदस्त है। डबल के आसपास प्रॉफिट हमने अभी देखा है। यदि आप इसके चार्ट पर नज़र डालेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें जब से इसमें 52 वीक्स लो बना था उसके बाद से इसने पीछे मुड़ कर के share ने नहीं देखा। धीरे धीरे इसमें बढ़ोतरी देखने को मिली रही है और आज तो कमाल हो गया, 20 परसेंट का upper circuit लग गया। किसी भी शेयर्स में 20 परसेंट का upper circuit लगना बहुत बड़ी बात होती है। एक दिन में 20 परसेंट का इनके निवेशकों के रकम को 20 परसेंट तक एक दिन में बढ़ जाना ये बहुत बड़ी बात होती है। इससे कंपनी की जो पोजीशंस है मार्केट्स में, जो इनका सॉलिडपन है वो काफ़ी मजबूत सा दिखाई देता है। इसी शानदार रिजल्ट्स में जो मशहूर American multinational independent financial services company है जेफरीज़। जेफरीज़ दोस्तों बहुत ही मशहूर कंपनी है। ये अपने आउटलुक्स और अपनी एडवाइजरी समय समय पर जारी करती रहती है कंपनी। तो दोस्तों जेफरीज़ ने भी इसमें Honasa consumers लिमिटेड में बाय की रेटिंग कर रखी है। तो दोस्तों, इनकी तरफ से बाय की रेटिंग आते ही इसमें ज़बरदस्त उछाला आपको देखने को मिल रहा है। 20% की upper circuit लगी हुई है। साथ ही जेफरीज ने Honasa कंज्यूमर्स के शेयर्स को जो टारगेट बना करके दिया है वो पाँच सौ तीस रुपये, जो कि अभी आज की क्लोजिंग के हिसाब से लगभग 25% अधिक है। साथ ही जेफरीज ने Honasa कंज्यूमर्स की ईपीएस को भी बढ़ा करके पाँच से छः परसेंट तक कर दिया है। यानी कि आगे जो आउटलुक है कंपनी का वो काफ़ी अच्छा है। इतनी शानदार American multinational financial services company की एडवाइजरी ये Honasa कंज्यूमर्स के लिए बहुत मील का पत्थर साबित हो सकता है। अब दोस्तों, जो मुख्य बात है कि आज इसमें 20% upper circuit लगने के बाद अब इसमें क्या अभी और आगे इसी तरह सर्किट लगते रहेंगे। जो जेफरीज का टारगेट है पाँच सौ तीस रुपये, क्या उसको भी क्रॉस कर जाएगा? तो दोस्तों, जिस हिसाब से इसका रिजल्ट्स आया है और इसके आउटलुक काफ़ी पॉजिटिव है, उसको देखते हुए उम्मीद है कि ये सात सौ रुपये तक इस समय पहुंच सकता है अगले क्यू थ्री के रिजल्ट्स आने तक, क्योंकि जिस हिसाब से इसमें आईपीओ आने के बाद से रेट अब इस समय शेयर्स के बढ़ रहे हैं, उसको देखते हुए इसमें प्रॉफिट बुकिंग तो अभी इसमें आएगी पाँच सौ रुपये के आसपास, लेकिन वो ज़्यादा गिरावट वाली नहीं होगी। उसके बाद इसमें एक बार उछाल आ सकता है और वो ज़बरदस्त उछाल होगा और ये सात सौ रुपये तक की लेवल तक जा सकता है। लेकिन मार्केट्स में जो इस समय ज़बरदस्त कंपटीशन चल रहा है, उसमें यदि Mamaearth जैसा ब्रांड यदि कामयाब रहता है अपने आप को ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए, तो शर्तिया इसका शेयर्स आगे चल कर के एक मल्टी बैगर भी शेयर्स बन सकता है। सो अभी यदि इसमें गिरावट होती है, जैसा कि अभी प्रॉफिट बुकिंग का दौर इसमें आ सकता है, और इसका share यदि आपको चार सौ साढ़े तीन सौ के बीच में मिलता है, तब आप इसमें फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। यदि माल आपके पास पड़ा हुआ है तो आप होल्ड करिए, बेचने की अभी कोई जल्दी नहीं है। लेकिन माल इस लेवल पर ख़रीदना, ये थोड़ा अभी रुक करके आप इसमें परचेजिंग कर सकते हैं। यदि इसका share 500 के ऊपर क्रॉस अभी हो जाता है 10-5 दिन में, तो आप इसमें प्रॉफिट बुकिंग कुछ मात्रा में अवश्य कर लें। तो दोस्तों, मेरी तरफ से आप सभी को Mamaearth ब्रांड की कंपनी Honasa कंज्यूमर्स के share से अधिक से अधिक पैसे बनाने के लिए, share बाज़ार से अधिक से अधिक कमाई के लिए मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, video को लाइक ज़रूर करें, share भी कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।